हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं Archana Paroha Holy Hearts Educational Academy Raipur से हूँ और आज कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों के लिए व्याकरण से पद परिचय लेकर आई हूँ। पद परिचय क्या है? पद वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाता है। आप किसी भी प्रकार का जब वाक्य बनाते हैं और उसमें जो भी शब्द आप प्रयोग करते हैं वही शब्द पद कहलाते हैं। और परिचय मतलब जान पहचान। यहाँ परिचय कैसा होगा? उन्हीं शब्दों का व्याकरणिक रूप से परिचय देना। व्याकरणिक रूप से परिचय देना मतलब कि वो शब्द व्याकरण के किस पद के अंतर्गत आता है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, कौन सा पद है ये बताना है। फिर उस पद में जो भी बिंदु दिए गए हैं उन बिंदुओं के आधार पर उसका परिचय देना पद परिचय कहलाता है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि आप अपना परिचय दीजिए, तो आप सबसे पहले मुझे क्या बताएंगे? आप अपना नाम बताएंगे, फिर कक्षा बताएंगे, फिर शहर बताएंगे। तो ये एक तरह का क्रम होता है। इसी तरह से पद परिचय में भी शब्दों का क्रम होता है और उसी क्रम के अनुसार परिचय दिया जाता है। तो आइए अब देखते हैं कि पद परिचय के लिए कौन-कौन से आवश्यक बिंदु हैं। जब वाक्य में आपको कोई संज्ञा शब्द रेखांकित किया गया है जिसका परिचय देना है, तो सबसे पहले आपको उसका भेद बताना पड़ेगा कि वो कौन से भेद के अंतर्गत आता है। यही पहला बिंदु होगा परिचय देने का। उसके बाद आपको उस शब्द का लिंग बताना पड़ेगा, फिर आपको उसका वचन बताना पड़ेगा, फिर कारक और क्रिया से संबंध। संज्ञा शब्द का परिचय देने के लिए ये आवश्यक बिंदु हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। ठीक इसी प्रकार जब वाक्य में कोई सर्वनाम शब्द दिया है जिसका आपको परिचय देना है, तो यहाँ भी जो बिंदु है वो इसी प्रकार है कि सबसे पहले आपको बताना है कि वो सर्वनाम का कौन सा भेद है। यदि वो पुरुषवाचक सर्वनाम में है तो पुरुष कौन सा है, लिंग बताना है, वचन बताना है, उसका कारक बताना है और क्रिया से संबंध बताना है। फिर यदि विशेषण शब्द है तो विशेषण में भी विशेषण का भेद बताइए, लिंग, वचन और विशेष्य, अर्थात ये विशेषण शब्द किसकी विशेषता बता रहा है। ठीक इसी प्रकार से क्रिया शब्द में आपको बताना है कि क्रिया का भेद अकर्मक क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, कौन सी क्रिया है ये बताना है। फिर बताइए लिंग, वचन, काल और वाच्य।
इसके बाद क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण के पद परिचय में सिर्फ़ दो बिंदुओं पर पद परिचय दिया जाता है कि क्रिया विशेषण का ये भेद कौन सा है और किस क्रिया की विशेषता बता रहा है, अर्थात उसका क्रिया विशेष्य कौन सा है। ये ध्यान रखिएगा बच्चों, इसमें लिंग, वचन, काल, कारक ये सब नहीं निकाला जाता है। इसके बाद समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक में भी उसका भेद बताइए और लिखिए कि ये दो वाक्यों को जोड़ता है। संबंध बोधक बताइए कि उसका पद से संबंध किस प्रकार का है। विस्मयादि बोधक में भेद बताइए कि यदि कोई शब्द है अरे तो आश्चर्य सूचक है, ओफ, आह, वाह, शाबाश तो ये किस प्रकार का सूचक है आपको विस्मयादि बोधक बिंदु में यही परिचय देना है। इसमें भी लिंग वचन कारक ये सब नहीं बताया जाता है। संबंध बोधक में भी आपको लिंग वचन कारक नहीं बताना है और समुच्चय बोधक में भी लिंग वचन कारक ये सब नहीं बताना है। बच्चों, अब हम एक उदाहरण के माध्यम से पद परिचय को समझेंगे। उदाहरण है कि हम बाग में गए, परंतु हमें कोई आम न मिला। अब इसमें जितने भी शब्द प्रयोग हुए हैं, उनका यहाँ पर परिचय दिख रहा है। सबसे पहला शब्द है हम। अब हम किसके अंतर्गत आता है? सर्वनाम। सर्वनाम में भी पुरुषवाचक सर्वनाम। अब पुरुषवाचक सर्वनाम पहला बिंदु बन गया। फिर अब इसका पुरुष बता दीजिए कौन सा पुरुष है? उत्तम पुरुष है। हम शब्द, उसका लिंग कौन सा है? पुल्लिंग में आ जाता है। वचन, चूँकि हम है, एक नहीं है तो बहुवचन में आ जाएगा। और कर्ता कारक है क्योंकि गए क्रिया का कर्ता हो गया। तो अब आपको समझ में आया कि यदि सर्वनाम शब्द मिल रहा है तो उसका परिचय हमें कैसे देना है, जैसे हमने हम का दिया। अब दूसरा शब्द है बाग में। बाग में शब्द संज्ञा शब्द है बाग। कौन सी संज्ञा? जातिवाचक संज्ञा है। तो जातिवाचक संज्ञा पहला बिंदु बन गया। अब बाग जो शब्द है वो पुल्लिंग शब्द है, तो दूसरा बिंदु पुल्लिंग, बाग एक वचन में। अब में लगा है तो कारक कौन सा बन गया? अधिकरण कारक हो गया। तो ये बाग में शब्द का पद परिचय बन गया। अब हम लेते हैं इसी का तीसरा शब्द गए। गए क्रिया है, और कौन सी क्रिया है? अकर्मक क्रिया है, पुल्लिंग शब्द है, बहुवचन है, और गए काल कौन सा हो जाएगा? भूतकाल हो जाएगा और कर्तृवाच्य हो जाएगा। तो क्रिया शब्द के पद परिचय में आपको काल वाच्य भी लिखना है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसी तरह से आपको पद परिचय देना है। अब आगे हम दूसरा शब्द देखेंगे, परंतु। अब परंतु कौन सा शब्द है?
व्यधिकरण समुच्चय बोधक, अर्थात ये दो वाक्यों को जोड़ता है, इसलिए ये समुच्चय बोधक के अंतर्गत आ रहा है। समुच्चय बोधक में मैंने आपको बताया था कि आपको लिखना है दो वाक्यों को जोड़ता है, तो ये इस तरह से आप उसका पद परिचय देंगे। अब अगला शब्द है वहां। वहां क्या, कौन किस पद में आएगा? क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण का कौन सा भेद? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। मैंने आपको बताया है क्रिया विशेषण में सिर्फ दो बिंदुओं पर पद, पद परिचय देना है। पहला बताइए क्रिया विशेषण का प्रकार और दूसरा क्रिया विशेष्य। तो ये जो वहां है इसके लिए क्रिया की विशेषता कौन सा शब्द हो जाएगा? गए। ये गए क्रिया की विशेषता बता रहा है। फिर है कोई। अब कोई किसके अंतर्गत आएगा? विशेषण। विशेषण में भी संख्यावाचक। क्यों? अनिश्चित संख्यावाचक, निश्चित संख्या नहीं है, इसलिए अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आप संख्यावाचक विशेषण लिखेंगे तो भी बिल्कुल सही होगा। अब कोई जो है उसका लिंग कौन सा हो जाएगा? पुल्लिंग। फिर आम विशेष्य हो जाएगा और एक वचन हो जाएगा। तो ये विशेषण शब्द का पद परिचय हो गया। अब इसी में था दूसरा शब्द आम। तो आम किसके अंतर्गत आएगा? संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। आम पुल्लिंग, एक वचन, कर्ता कारक। फिर है न मिला में से न। अब न क्या है? क्रिया विशेषण और प्रकार में रीतिवाचक क्रिया विशेषण। इसमें क्रिया विशेष्य कौन सा शब्द हो जाएगा? मिला, क्योंकि लिखा था ना कोई आम न मिला, तो मिला शब्द जो है उस क्रिया की ये विशेषता बता रहा है न शब्द। तो दो बिंदुओं पर पद परिचय हुआ, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, मिला क्रिया विशेष्य। अब आखिरी शब्द है मिला, अर्थात क्रिया। कौन सी क्रिया? सकर्मक क्रिया। पुल्लिंग शब्द है, एक वचन है, भूतकाल है और कर्तृवाच्य है। तो बच्चों, आपको इसी तरह से किसी भी प्रकार के वाक्य में जो शब्द रेखांकित किए गए होंगे उनको आपको ऐसे ही पद परिचय बनाना है। जो मैंने आपको संज्ञा, सर्वनाम ये सब बिंदु दिखाए हैं, उन बिंदुओं को जरूर ध्यान में रखिएगा। और इसको समझने के लिए मैंने पहले आओ व्याकरण समझे वीडियो बना भेजा है आप लोगों के लिए। चार वीडियो है जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण सब अच्छे से मैंने समझाया है। तो उसमें से आपको ये सारे पद समझ में आ जाएंगे और फिर उन पदों का आप इस तरह से परिचय बना सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।